यूट्यूब चैनल हरिकेश कापड़ो पर आप सबका स्वागत है भाई। आज आप ले आए हैं SCERT की कक्षा चार का EVS विषय है और पाठ भी चार है। बड़े मददगार हमारे
कामगार।
कामगार। तो भाई प्यारे चुन्नू मुन्नू लाडुओ, कट्ठे हो जो सारे बटले हो कने चूल्हा न्योंद है सबकी। इस पाठ का आनंद लेवांगे, नई नई बात सीखांगे। और तीसरी क्लास में भी आपने पढ़ा था भाई हमारे सहायक कौन कौन है, उसे तो मिलता जुलता यो पाठ है। SCERT का सारा सिलेबस आपने हरिकेश कापड़ो यूट्यूब चैनल पर मिलेगा रे, आगे जरूर बांट दे रही हो, विद्या बंडी होड़ी बढ़िया करा है। तो तैयार हो भाई?
हाँ सर।
बूझो तो जाने।
बूझो तो जाने।
इन पहेलियों के उत्तर चित्रों के नीचे लिखे। गोल गोल मैं चाक घुमाऊं, फिर उस पर मिट्टी फैलाऊं, बर्तन का आकार बनाऊं, बोलो तो मैं क्या कहलाऊं?
कुम्हार।
अरे तुमने तो बेरा रहा है, मिट्टी के बर्तन कौन बना कर है?
कुम्हार।
अलग अलग प्रकार के मिट्टी के छोटे से लेकर के बड़े बर्तन बनाते हैं वे चाक की सहायता से। ये वो चाक को नहीं जो बोर्ड पर चल कर है, ये गोल गोल घूमने वाला चित्र में दिखाई दे रहा है, जो इसके ऊपर मिट्टी के बर्तन बनाए जाते हैं। आगे है भाई, देखेंगे कौन सा बताओगा भाई। सबसे पहले लेता माप कपड़े को, फिर देता काट, पहने कोई किसी उम्र के, कौन सिले कपड़े घर भर के।
दर्जी।
अरे शाबाश, टेलर दर्जी, उत्तर हो गया बस सही है। सबके कपड़े सिला है, छोटा तो लेकर बड़ा लग के नाप लेकर फिर काट दिया और फिर उसने सील दिया है। आगे देखेंगे भाई कौन सा होशियार है भी, जो बादाम खांदा होगा वो उत्तर बताओगा। जब घेरे कोई बीमारी, रोगी बनती देह हमारी, मुझसे तुम उपचार कराओ, मैं हूँ कौन चलो बतलाओ।
नर्स।
नर्स या डॉक्टर, चिकित्सक। भैया पे बीमार हो जहाँ तो डॉक्टर के पास जाना पड़ा है, डॉक्टर भी इस धरती पर भगवान का रूप से। मैं तो जमा होशियार पड़े हो रहा है। आगे देखो भाभी गिग्गी बांधी तो हमने तो सारी पहेलियां की। बांध और पुल मैं बनवाऊं, नई नई तरकीब लगाऊं, सूझ बूझ अपनी दिखलाऊं, मैं किस नाम से जाना जाऊं?
इंजीनियर।
इंजीनियर वो है भाई अभियंता, जो पुल वगैरह बनाने में, बांध वगैरह बनाने में जिसके दिमाग का प्रयोग किया जावा है, वो सुझाव देवा है अक भाई भी इतना ऊंचा कर दो, नीचा कर दो, चौड़ा कर दो, भीड़ा कर दो, इस तरह का। आगे देखो भाई, दो पहियों की रहे सवारी, करे बचत ईंधन की भारी, इसमें अगर खराबी आए, कौन ठीक करके दिखलाए?
साइकिल ठीक करने वाला।
जो साइकिल का पंचर वगैरह लगाने वाला है, साइकिल संवारने वाला मिस्त्री है, ये इसका जवाब है भाई। तो मैं तो भाई जमा ढूंढे ठहरे हो रहे उत्तर देने के लिए भाई, कड़ा जीनियस को आओगे जे इसका उत्तर दोगे तो। कपड़े पर आकार बनाकर धागे से फिर उसे सजाकर सुंदर बना कसीदे देता, कौन सभी का बना चहेता।
कढ़ाई वाला।
कढ़ाई करने वाला चित्रकारी करता है, उसके ऊपर कपड़े के ऊपर है कसीदा निकालता है। ऊपर ऊपर उड़कर जाता किंतु नहीं पंछी कहलाता, नियत जगह सबको पहुंचाता, बोलो मुझको कौन चलाता।
पायलट।
जहाज ने पायलट चलावा है भाई, तो ये हमारे मददगार हो गए, सहायक हो गए, कामगार हैं जो विभिन्न प्रकार के व्यवसाय कर रहा है आदमी, विभिन्न प्रकार के पेशे हैं, अपनी रोजी रोटी से जुड़ रहे हैं और वह किसी न किसी रूप में हमारी भी मदद करते हैं। जैसे आचार्य जी, शिक्षक जी हमें पढ़ाते हैं, किसान खेती करता है, व्यापारी व्यापार करता है, दुकानदार अपने लिए सामान ला करके हमारे पास में सुविधा देता है हमें। बैंक में जाते हैं वहाँ कर्मचारी काम करते हैं, डाकखाने में करते हैं, बस स्टैंड पे या फिर बस चलाते हैं चालक और परिचालक, तो बहुत से सहायक होते हैं हमारे प्यारे बच्चों। समझ में आया भाई कुछ?
हाँ जी।
बहुत अच्छे। आगे देखो भाई, पता करो और लिखो।
पता करो और लिखो।
तुम्हारे आसपास के लोग इन कामों के अलावा और किन कामों से जुड़े हुए हैं?
मजदूरी, लोहार, घड़ीसाज, अध्यापक, बढ़ई, सुनार और भी हो।
बहुत बढ़िया भाई, धोबी भी हो सकते हैं और ड्राइवर भी हो सकते हैं, मिस्त्री हैं, तो बहुत से लोग विभिन्न व्यवसायों से जुड़े हुए होते हैं। तो हमने तो खकाटा ठा दिया जमाने में, एक पे एक पृष्ठ करते जान लग रहे हो डाकम डाक। आगे देखो, देश की रक्षा मेरा काम।
देश की रक्षा मेरा काम।
नरगिस आज बहुत खुश है, उसके पिताजी एक महीने की छुट्टी लेकर घर आ रहे हैं। वे भारतीय सेना में सूबेदार हैं। आजकल वे जम्मू कश्मीर में भारत पाकिस्तान सीमा पर तैनात हैं। वे बहुत बहादुर हैं। पिछले साल उन्होंने देश की सीमा में घुसपैठ कर रहे दो आतंकवादियों को मार गिराया था। इसके लिए उन्हें वीरता का मेडल भी
मिला था।
नरगिस के पिता की तरह अनेक सैनिक दिन रात दुश्मनों से हमारे देश की रक्षा
करते हैं।
नरगिस भी सेना में भर्ती होकर देश की सेवा
करना चाहती है।
तो प्यारे बच्चों, तुम भी फौजी बनना चाहते हो क्या बड़े होकर?
हाँ जी, बनना चाहते हैं।
तो नरगिस बहुत खुश है, उसके पिताजी एक पद होता है सूबेदार का सेना में, और उसके पिताजी सेना में सूबेदार हैं और वो एक महीना की छुट्टी पर वापस घर आ रहे हैं। और पिछले साल जैसे उसका एक बताया गया है रिकॉर्ड, भारतीय फौजी सीमा पर तैनात थे वो कश्मीर में, उन्होंने दो आतंकवादियों को मार गिराया था, जिसके कारण उनको सम्मानित भी किया गया था सरकार के द्वारा। तो प्यारे बच्चों, बड़े होकर देश की रक्षा करनी है, फौजी बनना है, अपने आप को हष्ट पुष्ट मजबूत रखा करो ताकि आप देश की सेवा कर सको बड़े होकर के और देश के दुश्मनों से लड़ सको। तो देश की रक्षा करना इनका काम है, ये भी देश के रक्षक हैं, हमारे सहायक हैं, इनके भरोसे हम निश्चिंत होकर सोते हैं। तो प्यारे बच्चों, आगे सोचो और लिखो, तुम्हारे माता पिता क्या काम करते हैं?
मेरे पिताजी एक अध्यापक है और मेरे माताजी एक दर्जिन है।
क्या तुम्हारे परिवार या आस पड़ोस में भी कोई सेना में है?
हाँ, मेरे मामा जी कैप्टन हैं।
आपके मामा जी कैप्टन हैं, बहुत अच्छे भाई। परिचय के लिए बता दूं, मेरे भी कई शिष्य सेना में सेवा दे रहे हैं, जिनको मैं नक्शे वगैरह में रिवर जो मरुस्थल पहाड़ आदि सिखाया करता था। आज वो वहाँ पर जाकर के फ़ोन करते हैं कि मैं उसी जगह पर खड़ा हूँ जो मानचित्र में आपने सिखाया था, और मुझे गर्व से सीना चौड़ा हो जाता है मेरा। आगे देखो, यदि हाँ तो उनसे मिलो और पता लगाओ कि सेना में वे क्या-क्या काम करते हैं। तो प्यारे बच्चों, अपने अपने जो आस पड़ोस में जानकार है, रिश्तेदार है, उनसे जो सेवा दे रहे हैं देश की रक्षा में, फौजी हैं, सैनिक हैं, उनसे मिलकर के बातचीत करो, वहाँ पर क्या करते हैं, ट्रेनिंग करते हैं, प्रशिक्षण लेते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को हष्ट पुष्ट करते हैं, लगनशील रहते हैं, लगाए रखते हैं काम में अपने आप को देश सेवा में। देश के लिए काम करके उन्हें कैसा महसूस होता है, ये प्रश्न आपने उनसे पूछना है। तो वो बिल्कुल गर्व के साथ आपको बताएंगे कि वो खुश होते हैं देश सेवा के लिए काम करते करते। तो प्यारे बच्चों, हमें भी अपनी देशभक्ति दिखानी चाहिए। हम मन लगा करके पढ़ें, वो हमारी देशभक्ति है। एक किसान अच्छी तरह मन लगा करके खेती करे, वो उसकी देशभक्ति है। एक अध्यापक मन लगा करके पढ़ाए, वो उसकी देशभक्ति है। एक व्यापारी बिना मिलावट का सामान बेचे, वो उसकी देशभक्ति है। तो आगे देखो भाई, ट्रक मेरा चलता जाए,
ट्रक मेरा चलता।
जाए।
महक के पिताजी ट्रक ड्राइवर हैं, उन्हें इस काम के लिए दूर दूर जाना पड़ता है। वे ट्रक से एक शहर से दूसरे शहर में सामान पहुंचाते हैं। आजकल वे कोयला लाने बिहार
गए हुए हैं।
यह कोयला हमारे राज्य के पानीपत थर्मल पावर प्लांट में
पहुंचाना है।
यहाँ कोयले से बिजली पैदा की जाती है। समय पर सामान पहुँचाने के लिए कभी-कभी उन्हें दिन रात ट्रक चलाना
पड़ता है।
तो प्यारे बच्चों, हमारे पानीपत में थर्मल पावर प्लांट है कि उसमें कोयले से बिजली बनाई जाती है, जो वो बिहार से कोयला ढोते हैं ट्रक में। किसके पिताजी हैं वो?
महक
महक के पिताजी। तो आगे पता करो और लिखो, क्या तुम्हारे पास पड़ोस में कोई ड्राइवर है?
है।
वह कौन सा वाहन चलाता है?
वह टैक्सी कार चलाता है।
टैक्सी कार चलाता है। क्या उसके पास ड्राइविंग लाइसेंस है?
हाँ, उसके पास ड्राइविंग लाइसेंस है।
लाइसेंस होना चाहिए भाई, चलाने की परमिशन मिलती है, एक कागज बनता है सरकार की तरफ से, आज्ञा मिलती है कि आप चला सकते हैं। हर कोई ड्राइवर नहीं हो सकता, अगर वो उसके पास कागज है, मान्यता है, तो वही अनुमति प्राप्त कागज लेकर वाहन चला सकता है। वह प्राय किन जगहों पर जाता होगा? या जा
वह हमेशा बस स्टैंड,
बस स्टैंड पर जाता है, दूसरे शहरों में जाता है।
गांव में।
रास्ते में उसे किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है?
रास्ते में कई बार गाड़ी खराब हो जाती है,
गाड़ियां खराब भी हो सकती हैं, पंचर हो सकता है, या फिर कहीं न कहीं एक्सीडेंट, दुर्घटना आदि का भी खतरा बना रहता है। बहुत जोखिम भरा काम होता है ड्राइवर का। उस तेल भी खत्म हो सकता है गाड़ी का, बात सही है भाई, लापरवाही बरती जाए तो।
तेल खत्म हो जाता है।
उसे अपने परिवार से लगभग कितने समय के लिए दूर रहना पड़ता है?
कम से कम बारह घंटे के लिए तो
कम से कम तो बारह घंटे दूर रहता ही रहता होगा, कई कई दिन भी दूर रहता है। जैसे हमारे हरियाणा से मद्रास में, चेन्नई में जाते हैं लोग, मुंबई जाते हैं या फिर गुवाहाटी जाते हैं, तो वो लंबे समय के लिए जाते हैं, कई कई सप्ताह, कई कई महीने दिन लग जाते हैं उनको। तो प्यारे बच्चों, ड्राइवर का जो पेशा होता है वो बहुत ही ज़्यादा तपस्या भरा होता है। और ट्रक ड्राइवर या वैसे जो ड्राइवर होते हैं, चालक होते हैं, वो भी हमारे सहायक
होते हैं।
आगे देखो, सफाई करना मेरा काम।
सफाई करना मेरा काम।
रानी के पिताजी सफाई विभाग में काम करते हैं। वे सुबह जल्दी काम पर चले जाते हैं। वे जगह जगह फैले कूड़े कचरे को उठाकर एक जगह इकट्ठा करते हैं। उनमें से प्लास्टिक, लोहा, कांच की चीजें, टूटे मग, डिब्बे, और पॉलीथीन की थैलियां आदि छांटी जाती हैं। इस काम में कई लोग लगे होते हैं। यह काम करके वे अपने परिवार का पेट तो भरते ही हैं, साथ ही शहर की सफाई में भी योगदान
देते हैं।
वे बताते हैं कि आजकल कचरे में पॉलीथीन की थैलियां ज़्यादा होती हैं, जो नालियों में फंसकर उन्हें बंद कर देती हैं। कुछ पशु इन थैलियों को खाकर बीमार
पड़ जाते हैं।
तो प्यारे बच्चों, ये एक सफाई के काम में लगे हुए हैं रानी के पिताजी, और वो बताते हैं अपना अनुभव। झाड़ू दी हुई है चित्र में और एक ट्रॉली सी दी हुई है, वो इकट्ठा करते हैं कूड़ा कचरा इसमें, और वो बताते हैं कि भाई लोग लापरवाही से पॉलीथीन की थैलियां प्रयोग करते हैं, जिससे पशु खा करके बीमार हो रहे हैं आजकल। और भाई जो कूड़ा कचरा होता है वो कांच, लोहा आदि सब फेंक देते हैं लोग लापरवाही से, जो किसी को चल भी सकता है, पशु खा जाए आवारा पशु तो वो तड़फ के मरता है। क्या हमें ऐसा कूड़ा कचरा ऐसे फेंकना चाहिए?
नहीं, बिल्कुल नहीं।
बिल्कुल भी नहीं फेंकना चाहिए, उनका निपटान करना चाहिए। गड्ढा खोद करके प्लास्टिक, लोहा, कांच आदि को दबा देना चाहिए। प्यारे बालकों, एक हजार साल लग जाते हैं प्लास्टिक या फिर लोहा, कांच आदि को गलने में। ऐसा थोड़ा है भाई सब्जी के ये पापड़ हैं और दो चार दिन में गल के मिट्टी बन जाएंगे। तो हमें इनका अच्छी तरह से निपटान करना चाहिए। यह भी जानो।
यह भी जानो।
पुराने अखबार, लोहा, कांच तथा प्लास्टिक आदि को पुनर्चक्रण द्वारा दोबारा उपयोग में लाया जाता है। इसका अर्थ क्या है प्यारे बच्चों? ले भाई, इसका मतलब ये हो गया, जैसे हमारे कबाड़ी वाले आते हैं ना, पुराने अखबार की रद्दी लेते हैं या फिर लोहा आदि, कांच आदि की प्लास्टिक की बोतलें वगैरह खरीदते हैं, सामान जो खरीदते हैं ना कबाड़ का, वो वहाँ ले जाते हैं जहाँ पर उनको गलाया पिघलाया जाता है और दोबारा पिघला करके, जैसे कांच की बोतल है उसको कोई और चीज़ बना देंगे, उसकी प्लास्टिक की शीशी थी या प्लास्टिक का कोई और डब्बा था, मग्गा था, तो उसको पिघला करके कुर्सी बना दी, फिर वो कुर्सी टूट गई, बाद में पिघला करके उसकी मेज बना दी।
हाँ जी, खरीदते हैं।
इस तरह से अदला बदली होती रहती है, उसको पिघला दिया जाता है फैक्ट्रियों में और दोबारा नई चीज़ बना दी जाती तो इसको क्या कहते हैं?
है।
पुनर्चक्रण। क्या कहते हैं?
पुनर्चक्रण।
पुनर्चक्रण का मतलब है चक्कर काटें जाए दोबारा दोबारा और नई नई चीज बन दी रहे टूटी फूटी चीज की। तो हमें ऐसे भी सदुपयोग कर लेना चाहिए कूड़े कचरे का। आगे देखो, प्लास्टिक व पॉलीथीन को कचरे में फेंकने के क्या नुकसान हैं?
वातावरण को दूषित करना तो है ही है, साथ ही साथ पशु आदि इन्हें खा लेते हैं तो उनका पेट खराब हो जाता है और वो मर जाते हैं।
आवारा पशु उनको खा जाते हैं, वातावरण भी प्रदूषित होता है और कई बार तो तड़फ तड़फ करके पशु मर जाते हैं। चर्चा करो। और इससे पहले एक बात और है भाई, प्रदूषण भी तो फैलता है, बहुत ज़्यादा सड़ती रहती है उसमें कोई चीज़। तो कूड़े कचरे को सही स्थान पर डालकर हम अपने आसपास अथवा गांव या शहर की सफाई में कैसे योगदान दे सकते हैं? तो प्यारे बच्चों, जैसे गांव में है पंचायतें या फिर शहरों में नगर पालिका, नगर परिषद हैं, कर्मचारी होते हैं, सफाई कर्मचारी, वो भी हमारे बहुत मददगार हैं। और हम भी अपने कूड़े कचरे का अच्छी तरह से निपटान करें और उसको सही तरह से रखें, संभाल करके, ऐसे फैलाएं नहीं ताकि बदबू ना आए और उसको उचित जगह पर पहुंचा करके उसका अच्छा निपटान किया जा सके, जिससे प्रशासन की हम मदद कर सकते।
हैं।
देखो, सोचो और लिखो। यश के पास कुछ चित्र हैं। चित्रों को देखकर दिए गए स्थान पर संबंधित व्यवसाय का नाम लिखने में उसकी मदद करो। तो मशीन दे रखी है, फीता, कैंची, तो क्या व्यवसाय हो सकता है भाई ये लोगों का?
दर्जी।
और ये स्टेथोस्कोप दे रखा है, तो ये क्या व्यवसाय है?
डॉक्टर।
डॉक्टर व्यवसाय का आदमी इसको जैसे छाती वगैरह से धड़कन या देखने के लिए प्रयोग किया जाता है, कितना सांस आ रहा है, कैसा आ रहा है, कैसा नहीं। तो ये आगे चाक दे रखा है, इसके ऊपर मिट्टी का जो बर्तन है वो बनावट के लिए तैयार है। क्या व्यवसाय है ये?
कुम्हार।
कुम्हार का व्यवसाय है ये। आगे ये अध्यापिका पढ़ा रही है, शिक्षिका है। और आगे ये खिलौने, पोचा वगैरह ये दे रखा है भाई,
पोछा। साफ सफाई वाला।
साफ सफाई वाला है। आगे भाई दूध के ड्रम से इधर हैं साइकिल के पास है, तो ये कौन करता ये काम है?
दूध वाला।
आगे भाई ये पंचर लगा रहा है, तो कौन करता है ये काम है?
साइकिल ठीक करने वाला।
साइकिल का मिस्त्री। और ये सामान ले दे रहे हैं, ये अपने जनरल स्टोर है, लक्की जनरल स्टोर है, तो कौन है ये?
दुकानदार।
और भाई ये सीमेंट छानने के लिए झरना रख रखे है, ईंट रख रखे हैं, तो ये काम कौन करता है?
मजदूर।
मजदूर। तो प्यारे बच्चों, ये व्यवसाय होते हैं अलग अलग जो हमारे सहायक हैं। समझ में आया?
हाँ जी।
देखो बनी कमीज।
देखो बनी कमीज।
राजू की माँ रेडीमेड कपड़े बनाने वाली एक फैक्ट्री में काम करती हैं। एक दिन राजू ने पूछा, माँ कमीज कैसे बनती है? उन्होंने राजू को चित्रों के द्वारा कमीज बनाने की संपूर्ण प्रक्रिया बताई। कमीज कैसे तैयार हुई यह नीचे चित्रों में दिखाया गया है। तो सबसे पहले कौन सा पौधा है भाई वो जो बाद में धागा बनता है और फिर कपड़ा बनता है उससे?
कपास।
कपास। बाड़ी बोल दिया करा जो आपे बाड़ी खिलिया करा है, उसके टिंडे चुकन है दोले दोला हुआ है यू, और इसने फिर कैत कन और फिर धागा पीन कन धागा बनाया कन और फिर कपड़ा तैयार कराया जावा है, बिनोला अलग अलग कराया जावा है इसका तैयार। उसके बाद धागा बनता है, फैक्ट्रियों में जाता है ये। उसके बाद क्या बुनते हैं धागे से?
कपड़ा।
बुनना।
कपड़ा बुनते हैं और फिर कपड़ा बुन करके वो बाजार में आ जाता है तो दर्जी क्या करता है उसका?
सीलता है।
सीलता है। तो प्यारे बच्चों, इस तरह से हमारा कपड़ा तैयार होता है जो तुम पहने हुए हो। समझ में आया?
हाँ जी।
कपड़े की सारी प्रक्रिया ये ऐसे चलती है। जो कच्चा धागा होता है या सूत होता है वो कहाँ से आता है? कपास, बाड़ी या फिर ऊन वगैरह जो होती है हमारी, कुछ पशुओं से भी मिलती है और कुछ पौधों से हमें ऐसी चीज़ें मिलती हैं। आगे देखो, देखो और लिखो।
देखो और लिखो।
पत्र लिखने से लेकर उसके सही स्थान पर पहुंचने के विभिन्न चरण दिए गए हैं, उन्हें सही क्रम में लिखो। तो प्यारे बच्चों, पत्र लिखना, गाड़ी में रखना, छांटना, सही पते पर पहुंचाना, पत्थर पेटी में डालना, डाक टिकट लगाना, उल्टे पुलटे हैं ये, इनको सही क्रम में बताओ वे कैसे लिख। सबसे पहला की करांगे भाई,
पत्र लिखना।
फिर की करांगे उसके बाद?
डाक टिकट लगाना।
पत्थर लिखा पाछा उसके ऊपर डाक टिकट लगावांगे और फिर कड़े गेड़ांगे उसने,
पत्र पेटी में डालना।
शाबाश। और पत्थर पेटी में डाल दिया वो, कई पत्थर हो मान लिया हजार सौ पचास पत्थर हो जाए इकट्ठे, तो क्या करांगे फिर?
छांटना।
अलग अलग छाटांगे, कौन सा हिसार जाओगा, कौन सा कापड़ो जाओगा और कौन सा पंचकूला और कौन सा दिल्ली कलकत्ता है। आगे क्या करांगे?
गा, गाड़ी में रखना।
फिर गाड़ी में रख देंगे उसने अपने अपने जिले का हिसाब से, राज्यों का हिसाब से अलग अलग जगह वो जाना है। आखिरी में क्या करांगे फिर?
सही पते पर पहुंचाना।
सही पते पर पहुंचा देंगे उसने। तो ये प्रक्रिया होगी भाई पत्थर की पहुंचने की। डाकिया हमारा जो एक सहायक होता है वो ये सारे काम करता है। सोचो और लिखो। इस पाठ में लोग जिन व्यवसायों से जुड़े हैं उनके नाम लिखो।
सैनिक, सफाई वाला, डाकिया, डॉक्टर, दर्जी, कुम्हार, पायलट, मजदूर।
इंजीनियर तो आए को नहीं इसमें, ना चालक आया, कई ये चीज तो आई है को नहीं भाई, ना अध्यापक आया। मैं भी तो अध्यापक हूँ, इतने दिहाड़े भर रहा था खातर मेरा नाम भी नहीं लिया रहा तुमने रहा।
अध्यापक।
हाँ आओ ये भी करें। घर से स्कूल के रास्ते में तुम कई तरह के काम होते हुए देखते हो, किन्हीं पांच कामों के नाम लिखो।
दुकानदारी, बढ़ई का काम, जूते बनाना और साइकिल ठीक करना इत्यादि।
साइकिल ठीक करने वाले का दुकान देखते हो भाई तुम्हें, और दुकानदार को देखते हो, और भाई किसान को देखते हो कृषि करता है जो, जूते गांठने वाला भी आपके रास्ते में आता होगा, और भी बहुत से काम करने वाले हमें हर रोज मिलते रहते हैं। अपने आसपास किए जाने वाले कुछ ऐसे कामों की सूची बनाओ जिन्हें पुरुष भी करते हैं और महिलाएं भी, जैसे स्कूलों में पढ़ाना,
दवाई की दुकान।
दवाई की दुकान पे दोनों काम कर सकते हैं। और क्या क्या हो सकता है भाई?
दर्जी दर्जिन हो सकते दोनों।
दर्जी दर्जी ने दोनों एक जैसा काम कर सकते हैं।
मजदूरी।
मजदूरी भी कर सकते हैं।
सब्जी बेचना।
सब्जी बेचना या फिर और भी बहुत से काम ऐसे हैं जो महिला और पुरुष दोनों इकट्ठे कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, आगे देखो क्या होगा यदि ये लोग अपना काम न करें। किसान अपना काम न करे तो क्या होगा भाई?
अनाज दालें आदि नहीं मिलेंगी।
अनाज दाल भूखे मर जाएंगे लोग। अरे यो किसान अपना काम छोड़ देगा तो सारी दुनिया के खावेगी फिर। आपने तो तीन टाइम तो अनाज चाहिए कम से कम देखो, और वो किसान ने उगावा है। अध्यापक अपना काम नहीं करे तो
सभी अनपढ़ रह जाएंगे।
अनपढ़ ठेठ गुंठा टेक रह जाएंगे सारे, घर भी नहीं आओगा मास्टर बिना तो किसी ने ये किताब और ज्ञान कुकर लेवांगे फिर आपे। चौकीदार है,
चोरियां बढ़ जाएंगी।
चोरियां बढ़ जाएंगी, चौकीदार रखवाली नहीं करेगा तो रात ने। और रिक्शा चालक है,
यात्री अपनी मंजिल पर समय पर नहीं पहुंच सकेंगे।
हाँ यह बात सही कहा भाई, रिक्शा चालक के उनने ले जाए। सफाई कर्मी अपना काम छोड़ दे तो क्या होगा भाई?
सारी ओर गंदगी फैल जाएगी।
सारी ओर गंदगी फैल जाएगी चारों ओर। डॉक्टर अपना काम छोड़ दे तो क्या होगा भाई?
रोगी की मौत भी हो सकती है, परेशान भी होंगे वो।
रोगी परेशान हो जाएंगे, बीमारियां ज़्यादा फैल जाएंगी, मौतें भी हो सकती हैं। और सैनिक अगर अपने देश की रक्षा नहीं करेगा तो काम छोड़ कर ना तो और कौन करेगा भाई? इसका मतलब सैनिक भी बहुत ज़रूरी है। सिपाही भी देश का रक्षक हुआ है। लड़ाई झगड़े हो जाए हैं समाज में तो उनको निपटाने के लिए सिपाही भी बहुत ज़रूरी है। और मजदूर अपना काम न करे तो
घर नहीं बनेंगे किसी के भी।
खेती के काम भी रुक जाएंगे, घर भी नहीं बनेंगे, सड़क वगैरह हैं, बहुत सा काम ये लोग करते हैं। अगर ये अपना काम छोड़ देंगे तो सारे समाज के काम रुक जाएंगे। बड़े होकर तुम क्या काम करना चाहते हो और क्यों? लिखो।
मैं बड़ा होकर देश की रक्षा करना चाहता हूँ।
देश की रक्षा करना चाहता हूँ, इसका मतलब है सैनिक या पुलिस बनना चाहते हो। पता करो जिस काम को तुम करना चाहते हो उसके लिए किस तरह की पढ़ाई करनी होगी। तो प्यारे बच्चों, यदि आप पुलिस में या फौजी बनना चाहते हो तो अपने आप को हृष्ट पुष्ट बनाओ। रेस होया करे है पहला तो वह रेस क्लियर करनी पड़ेगी, फिर टेस्ट होगा। आँखों की, शरीर की फिटनेस होनी चाहिए आपकी। हष्ट पुष्ट हो गए तो आप देश के रक्षक तभी तो बनोगे जब खुद किसी के ऊपर निर्भर नहीं होगे। तो टेस्ट की तैयारी वगैरह करने के लिए आपने आठवीं, दसवीं, बारहवीं, बी एम ए इस तरह की पढ़ाई करनी पड़ेगी। और कहाँ करनी होगी ये पढ़ाई? अपने विद्यालय है तुम्हारी सेवा में, आपके अध्यापक हैं। पढ़ाई के बाद काम किस जगह मिलेगा? तो भाई आप अगर सैनिक बनना चाहते हैं तो किसी भी जगह पर आपकी ड्यूटी आ सकती है, और अगर आप अध्यापक बनते हैं तो कहीं भी पढ़ाने के लिए आपको भेजा जा सकता है। इसी तरह और भी आप अगर काम करना चाहें, चाहे मजदूरी का है, चाहे किसी रिक्शा चालक का है, चौकीदार का है, अपने अपने क्षेत्र में आप काम करेंगे। अपने काम के जरिए देश के विकास में तुम कैसे योगदान दोगे? तो प्यारे बच्चों, अगर आप मेहनत करोगे, ईमानदारी का खाओगे और परिश्रम करके आगे बढ़ोगे तो योगदान ही योगदान है देश के लिए। समझ में आया?
यस सर।
कुछ ऐसी महिलाओं व पुरुषों के चित्र इकट्ठे करके अपनी कॉपी में चिपकाओ जिन्होंने किसी क्षेत्र विशेष में नाम कमाया हो। तो हमारे देश में बहुत सी महिलाएं ऐसी हैं प्यारे बच्चों, जैसे सरोजनी नायडू है, ज्योतिबा बाई फुले है, लक्ष्मीबाई है, या फिर हमारी प्रधानमंत्री रही हैं इंदिरा गांधी जी हैं। तो हमारे देश में चाहे पुरातन समय में सीता सावित्री की बात हो और चाहे अर्वाचीन आधुनिक समय में हमारी बहुत सी महिलाएं देश का नेतृत्व कर रही हैं। तो उनके फोटो आपने अखबार से या कहीं से भी मिल जाए तो अपनी अभ्यास पुस्तिका में चिपकाने हैं। कर लो ये काम है।
कर लेंगे।
दी गई पहेली में विभिन्न कामगारों के नाम छांटो और दिए गए स्थान पर लिखो। तो बाएं से दाएं अगर हम पढ़ते जाएंगे इस तरह से कुछ व्यवसाय वाले करने वाले लोगों के काम आएंगे, इसमें उनके नाम लिखने हैं। बताओ भाई क्या क्या है?
दूध वाला, डॉक्टर, धोबी, माली, किसान, कुम्हार, रिक्शा चालक, नाई, अध्यापक, लुहार, प्लम्बर।
अरे रेल बांधी रहे जमा रहा है, इतने नाम है इसमें। भाई गोल दायरा लगाना है चुगरदे जहां भी आपको ये व्यवसाय मिले। कर लोगे ना ऐसा काम है?
कर लेंगे जी।
बहुत बढ़िया भाई, शाबाश प्यारे बच्चों। इसी तरह से आपको हरिकेश कापड़ो यूट्यूब चैनल पर पूरा सिलेबस परोसा जाओगा। खानिए तामे होने चाहिए, बनानिया मैं हूँ, और चिंता ना करो। पहली तो लेकर पांचवीं लग की ठेका ले रखा मैंने एक किस्म का तारा, और न्यू हरियाणवी भाषा में ठेठ बोली में आपको समझाने की कोशिश करी जाओगी ताकि आसपास के गांव के दूर दराज के बच्चे आसानी से समझ सकें। किसी समय अगर आपके पास अध्यापक भी नहीं है तो मैं भी आपका ही अध्यापक मान के चलो, मुझे भी, और मार्गदर्शन आपको सही तरह से मिला करेगा। चाहे SCERT का पहले से पांचवीं का सिलेबस हो, रीजनिंग हो, व्याकरण की बातें हो, दो से तीस पहाड़े हों, आगे नवोदय सैनिक स्कूल की तैयारी करनी हो आपने, भारत को जानो ओलंपियाड परीक्षा की तैयारी करनी हो, कोई प्रतियोगिता टेस्ट है आपने ज़िंदगी में देना है, तो हरिकेश कापड़ो यूट्यूब पर आइए और फ़ायदा उठाइए। ज्ञान का भरोटा है, आगे जरूर बांट दियो। ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षा लोगे प्यारे बच्चों, होशियार बनोगे, अपने माता पिता अध्यापक का भी नाम रोशन होगा, आपका भी नाम रोशन होगा, समाज के लिए अच्छे नागरिक बनोगे बड़े होकर के। तो प्यारे बच्चों, इसको अच्छी तरह से तैयारी करनी है, कर लोगे?
कर लेंगे जी।
अब बोलो बच्चों, जय हिंद।
जय हिंद।